सो हेलो बच्चों, कैसा रहा 2022? कितने लोगों का 2022 फंटास्टिक फंटाबुलस रहा, जिसके सारे मॉक टेस्ट में सब बढ़िया नंबर आए? कितने लोगों के बैकलॉग्स नहीं लगे? कितने लोगों का सिलेबस जो है वो ऐसा लग रहा है कि अभी हवा में लटका हुआ है? कितने लोगों को लग रहा है कि यार मेरे को बहुत टेंशन हो रही है यार, चार महीने बचे हैं यार, प्लीज कोई अच्छी डायरेक्शन बता दो यार, प्लीज मैं स्ट्रैटेजी कोई वीडियो दे दो यार अच्छी सी, और मेरे को जो है अपना neet 2023 जो है मैं क्लियर कर पाऊँ आसानी से। I know, I know how does it feel. So welcome everyone, happy new year first of all, happy new year 2023। तो जो 2022 में हुआ सो हुआ, आज हम लोग बात करेंगे यार कि क्या ऐसी चीजें हैं जो मैंने 2022 में गलतियां करी। पहली तो बात है कि मैं तुमको सबको सजेस्ट करूंगी कि एक ना लिस्ट बनाना कि कौन सी ऐसी चीजें हैं जो मैंने करी और मुझे नहीं करनी चाहिए थी, ठीक है ना, या कौन सी चीज मैंने बहुत बढ़िया करी। दो लिस्ट बनाना, एक जो नहीं करनी चाहिए थी और जो मैंने करी जिसके मुझे बहुत बढ़िया रिजल्ट हुए, ठीक है, दोनों पे फोकस करना। और आज हम लोग बात करते हैं कि seven things you should not avoid. ये चीजें आप बिल्कुल अवॉइड नहीं कर सकते हो अगर आपको अगले चार महीने में अपना neet क्लियर जो है वो करना ही करना है। एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो ये कोई स्ट्रैटेजी वीडियो नहीं है, बट ये एक ऐसी इंसाइटफुल वीडियो है जो आपको दिखाएगी कि आपको किस चीज पे, किस एरिया पे फोकस ज्यादा मारना है, ठीक है। पहली बात, फिजिक्स फोबिया। बहुत सारे बच्चों को, 90% बायो वाले बच्चों को फिजिक्स फोबिया होता है कि यार बहुत डर लगता है। देखो साइकोलॉजी भी कहती है कि डर को ओवरकम करने का सबसे अच्छा तरीका होता है उस फियर को फेस करो। लेकिन ये तो एग्जाम है और अगर टाइम से फियर को फेस नहीं किया तो रह भी सकता है, हो सकता है ना क्लियर हो। तो अभी वो टाइम आ चुका है इस फियर को फेस करने का। आपको टफ लगता है, ओके, आपको कोई टॉपिक टफ लगता है, कोई चैप्टर टफ लगता है, मैं आपको एक तरीका बताती हूँ which had worked for me and had worked for several other students also. आप पीवाईक्यूज को सॉल्व करना पहले शुरू करो। कोई भी ऐसा चैप्टर आपने एक दो चार पांच लेक्चर्स उसके लगाए होंगे, ठीक है, आपको थोड़ा बहुत आइडिया तो होगा इसके बारे में, समझ नहीं आता that is a different story. आप पीवाईक्यूज उठाओ, देखो कि कौन से एरिया से क्वेश्चन सबसे ज्यादा आते हैं, ठीक है ना। देन उस पे बेसिस पे आप जब पीवाईक्यू नहीं सॉल्व कर पा रहे तो look for the answer, look for the concept, it should be other way round. ऐसा भी, ऐसा भी कर सकते हो तुम, एक ऐसा भी तरीका है, ठीक है ना। And second of all, take the high weightage topics. Chapter तो सारे ही पढ़ने हैं आपको, हाई वेटेज टॉपिक को सबसे पहले लो, जिससे पता है तुमको कि आने ही आने, जिसमें से मैक्सिमम पैटर्न ये कहता है कि पेपर में क्वेश्चन इससे ज्यादा आते हैं। Take those parts and solve the PYQs, and the cycle has to be repeated like multiple times. This is the time you face your fear.
ठीक है, चलो नंबर दो, देखो excess of everything is bad and that too apply to your favourite subject, most probably it is biology. Biology बहुत पसंद है, बहुत मजा आता है, और बायो का वो सुबह बायो, दोपहर बायो, शाम बायो, मम्मी भी तुम्हारा बुक का वो कवर देख के परेशान होगी, बेटा तू एक ही बुक पढ़ती है क्या, और बुक नहीं है आपके पास या एक ही? आज इस बार neet में अनाउंस हुआ है कि एक ही बायो ही आनी है पेपर में, फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं आना है। Don't do that, it could be for other subjects also. ऐसा नहीं है कि मैं तो बायो का एग्जाम्पल ले रही हूँ बिकॉज आई लाइक बायो। तो फेवरेटिज्म नहीं करना है, इक्वली इंपॉर्टेंस देनी है टॉपिक्स को एंड सब्जेक्ट्स को भी, ठीक है ना। बैलेंस शुड बी देयर, ठीक है, बिकॉज आपके सारे के सारे सब्जेक्ट्स में से पेपर आएगा, है ना। You should not avoid that. Number three, not managing the stress levels. बहुत सारे बच्चों को मैं पिछले चार साल से ये देख रही हूँ, जब से ये इंस्टाग्राम वगैरह ज़्यादा एक्टिवेट हुआ है और जब बच्चे मैसेज कर लेते हैं आसानी से कि पेपर को एक महीना रहता है या एक हफ्ता रहता है, तो बच्चों के धड़ाधड़ मैसेज आते हैं, मैम मुझे पैनिक अटैक हो रहा है, मैम मुझे डिप्रेशन हो रहा है, मैम मुझे लग रहा है मैं सब कुछ भूल गया हूँ, ये सब कुछ भूल गई हूँ। ये इसलिए हुआ क्योंकि हमने अपने स्ट्रेस लेवल्स पे ध्यान नहीं दिया कि मैनेज कैसे करना है। दस मिनट की डेली एक्सरसाइज और दस मिनट की मेडिटेशन आपके लिए बहुत जरूरी है, जो कि आप कल से ही करना शुरू कर देंगे। कल से ही करना शुरू कर, आज से करो तो बहुत बढ़िया, राइट। ये क्या होगा, इससे आपके स्ट्रेस लेवल जो है, सब लोग बायो के बच्चे स्टूडेंट्स हो, डोपामाइन सिक्रेशन पता है ना, व्हेन यू एक्सरसाइज है ना, जंप करते हो, जॉग करते हो, एक्सरसाइज करते हो, डोपामाइन सिक्रेशन होती है, feel good factor, rewarding feel होता है। When you feel good you feel good, ठीक है ना। कोई स्ट्रेस एंजाइटी आएगा लेकिन बहुत इंटेंसिटी बहुत कम होगा उसका, और अच्छा दिमाग शांत होगा तो पढ़ भी अच्छे से पाओगे, वरना सब कुछ हैपेजर्डली चलता रहता है दिमाग में, राइट। वेरी इंपॉर्टेंट एरिया, आज से ही मैनेज करना शुरू करते हो ताकि last minute panic attack avoid कर सको। सबको होता है एग्जाम का स्ट्रेस, मुझे भी होता है, सबको होता है, टॉपर बच्चे सबको होता है, बट कई उस प्रेशर को हैंडल करना जानते हैं और कई नहीं जानते हैं। You better handle it from now on, ठीक है। नंबर चार, avoid the negativity around you. बहुत सारे लोग होते हैं ना, आपको हमेशा टफ ही है एग्जाम तो, कोई रिश्तेदार हो सकता है, कोई दोस्त हो सकता है, यार मेरे को तो लग रहा है ना यार मेरा तो नहीं हो पाएगा, तेरा हो पाएगा क्या, यार मुझे भी ऐसा ही लग रहा है, तू ऐसा बोल रहा है यार, तेरे, तेरे फिर भी अच्छे नंबर आए थे, मेरे तो फिर भी इतने अच्छे नंबर नहीं आते, मैं तो और बड़ा लूजर हूँ, मन में सोचा और गया, सब, सब गया। Do not do that. ऐसे लोगों से खुद को दूर रखना है, ठीक है। ये चार मिले, be selfish, be highly exclusive और मत करो ये चीज, ठीक है ना। थोड़े टाइम के लिए अवॉइड कर दो। ऐसे लोगों के साथ रहो जो आपको अपलिफ्ट करते हैं, आपको मोटिवेट करते हैं, ठीक है ना। इसका एक बहुत वर्स सिनेरियो जो होता है when the self doubt comes, खुद, खुद से तो नहीं भाग सकते ना, खुद पे, खुद पे ही डाउट होना शुरू हो गया, फिर क्या करोगे?
होता है कईयों के साथ में नहीं होता, लेकिन कईयों के साथ में हो जाता है कि खुद पे ही डाउट आना शुरू हो गया। अब खुद तो, खुद को तो अवॉइड नहीं कर सकते। Now that is the time you seek for help, you talk, you talk to your parents. आपके पेरेंट्स सबसे अच्छा एक्सेसिबल आपके सामने हैं, आपके शुभ चिंतक हैं, हमेशा आपका अच्छा चाहते हैं, उनसे बात करो। या आपके जो भाई बहन हैं, है ना, जो आपको अपलिफ्ट करते हैं हमेशा, उनसे बात करो, ठीक है ना। और ऐसा ये सब कुछ भी नहीं अवेलेबल, आप कहीं हॉस्टल में बाहर रहते हो, सी मोटिवेशनल वीडियो देखो, जो, जो मोटिवेशनल स्पीकर आपको पसंद है, ऐसे रैंडमली कुछ भी नहीं उठा के, जो आपको एक्चुअली अच्छे लगते हैं। कोई बात नहीं, थोड़ी देर पढ़ना रोक देना, ये जरूरी पार्ट है, ठीक है ना। ये नहीं होगा तो पढ़ भी नहीं पाओगे। Listen to it, it could be your teacher also, it could be your motivational speaker also, सुनो उनको, अच्छा फील होगा। And meditate regularly for that, ठीक है। ये बहुत ही वर्स्ट केस सिनेरियो होता है, लेकिन होता है कई बच्चों के साथ, मैंने देखा है। Not solving the enough questions, theory में इतना उलझे रहे कि क्वेश्चंस को इंपॉर्टेंस ही नहीं दी। अरे भाई, जब तक क्वेश्चन पे लगाओगे नहीं कॉन्सेप्ट, तो कॉन्सेप्ट क्लैरिटी कहाँ से आएगी? कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आना बहुत जरूरी है। कैसे पता लगेगा? जब आप उसको इम्प्लाई करोगे after doing the question, do that, ठीक है। नंबर छह, not giving the mock test. Ma'am मेरा तो ना दो घंटे में तो बायो ही सॉल्व हो रहा है, इतने लंबे लंबे क्वेश्चन है मैम, एनटी से लड़ोगे क्या? नहीं लड़ सकते ना। टाइम बाउंड मॉक टेस्ट देना शुरू कर दो आज से ही। आप देखना क्या, क्या आपकी स्पीड बन जाएगी एंड तक। Everything is possible and, and if, if you, if you put your efforts in the right direction, no, you do that, no, ठीक है ना। टाइम बाउंड मॉक टेस्ट अभी तक नहीं दिए हैं, हर हफ्ते अब दो देने हैं तुमको, I am telling you. Number सात, last but not the least, the doubt book. आपके टेस्ट में मिस्टेक्स हुई, वो डाउट, आपके लाइव क्लास में डाउट आया वो, आपके पढ़ते वक्त डाउट आया तो, आप रिवाइज कर रहे थे उस वक्त भी डाउट आ सकता है। ऐसे सब डाउट्स को जिनको आपने कहीं कोने में छोड़ दिया या पीछे छोड़ आए हो, अब उनको नहीं छोड़ना है। प्रोबेबिलिटी पता है क्या है? जो तुमने छोड़ा है ना डाउट, वही पेपर में क्वेश्चन आ जाएगा, और ऐसा बहुत बार होता है। तो एक डाउट बुक बनाओ और जो डाउट आया उसको लिखो, उसका आंसर लिखो। आपका दिमाग भी बहुत है ना, एक बहुत ऐसे वो एक घुमाता है तुमको कि जहां पे एक बार फंसे हो अगली बार भी तुम वहां फंसोगे। ऑलरेडी पता होगा तो फटाफट से डाउट बुक खोलोगे, देखोगे उसमें और अपना बढ़ जाओगे आगे। और एक दो बार आएगा डाउट, उसके बाद डाउट भी नहीं आएगा, वो वाला कभी रिपीट भी नहीं होगा, like that. So these seven things are there बेटा, जो आपको बिल्कुल इम्प्लाई करनी है अपने 2023 के प्रिपरेशन में, ठीक है। कर सकते हो, कर जाओगे, अभी भी वक्त है। सिंसेरिटी, डेडिकेशन, कंसिस्टेंसी एंड अपने पे विश्वास।
ठीक है, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना कि कौन सा जो है तुम ऑलरेडी कर रहे थे इनमें और कौन सी चीजें अब तुम करने लगोगे। ठीक है, सो video अच्छा लगा हो तो उसको लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट video में। Thank you very much, God bless you all.